And this is palak malviya, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? गाइज आज मैं आपके साथ एक facial शेयर करने वाली हूँ। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखेगा, उसे आप क्लिक करिएगा, तभी आपको मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज जो मैं आपके साथ आज facial शेयर करने वाली हूँ वो है aloevera facial. ये all skin types के लिए है, चाहे आपकी स्किन सेंसिटिव हो, ऑयली हो या फिर कॉम्बिनेशन आपकी स्किन हो, चाहे ड्राई स्किन हो, ये सभी स्किन के लिए बेस्ट facial है। एंड आप इसे कैसे आप घर पे करें aloevera facial को, वो आज मैं इस video में आपको बताऊंगी। देखते हैं कि इस facial को बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है एंड हम कैसे इस facial को स्टेप बाय स्टेप करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं।
गाइस देख सकते हैं मैंने यहाँ एक फ्रेश aloevera की लीफ ले ली है और मैं अब इसे अच्छे से वॉश कर लूँगी। फ्रेंड्स मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। देख सकते हैं मैंने aloevera को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसके साइड्स काट के इसका पल्प निकाल लूँगी। फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने aloevera की लीफ में से ये aloevera पल्प को निकाल लिया है। अब मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी, स्मूथ सा पेस्ट बना लूँगी इसका। देख सकते हैं मैंने aloevera को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और कुछ इस तरीके से आपको यह aloevera का पेस्ट मिलेगा। तो चलिए अब हम facial करना स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस facial में हमारा फर्स्ट स्टेप होता है क्लींजिंग। क्लींजिंग के लिए यहाँ पर मैंने एक खाली बोल लिया है, then उसमें मैं एक चम्मच aloevera जेल लूँगी और सिर्फ खाली aloevera जेल से ही मैं अपने फेस को अच्छे से क्लींज करूँगी। आप अगर चाहें तो इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हैं या फिर रॉ मिल्क भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ सिर्फ aloevera जेल से अपने फेस की क्लींजिंग करूँगी। तो आइए हम हमारे फेस की क्लींजिंग करते हैं। सो friends हमारा क्लींजिंग रेडी हो गया है। अब हम इसे अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के लिए मैंने यहाँ अपने फिंगर्स की हेल्प से इसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहें तो कॉटन भी ले सकते हैं और उससे भी अपना फेस को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। सो फिंगर्स की हेल्प से मैं अपने पूरे फेस पे इसे अप्लाई कर लूँगी और दो मिनट तक बिल्कुल लाइट हैंड से सर्कुलर मोशन में मैं इसकी मसाज करूँगी ताकि मेरा पूरा फेस अच्छे से क्लीन हो जाए और मेरे पोर्स भी बिल्कुल डीपली क्लीन हो जाए, उसमें जितनी भी डर्ट है वो सब रिमूव हो जाए। फ्रेंड्स aloevera जेल में कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, इस इनमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं एंड aloevera हर skin types के लिए बहुत बेस्ट होता है, चाहे आपका स्किन ऑयली हो, कॉम्बिनेशन हो, ड्राई हो, सेंसिटिव हो, नॉर्मल स्किन हो, आपका हर स्किन को यह सूट करता है। आपके स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। आपके अगर फेस पे acne या रेडनेस का प्रॉब्लम है तो उसे भी ये रिड्यूस करेगा, आपके ब्लैमिशेस को लाइट करेगा और आपकी स्किन को अच्छे से ये डीपली क्लीन भी करता है।
सो फ्रेंड दो मिनट तक मैंने इसकी मसाज अच्छे से कर ली है। अब आप चाहे तो इसको वाटर से वॉश कर लीजिए, बट मैं यहाँ एक फेस टॉवल को गीला करके अपने फेस को क्लीन कर रही हूँ। तो मैंने अच्छे से अपने पूरे फेस को क्लीन कर लिया है। इस हमारे facial का जो सेकंड स्टेप है वो है स्क्रबिंग। स्क्रबिंग के लिए मैं यहाँ पर एक बोल में दो चम्मच aloevera जेल ले रही हूँ। एंड जो मेरा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है राइस फ्लावर। मैं यहाँ एक चम्मच राइस फ्लावर का ऐड करूँगी। एक चम्मच मैंने यहाँ राइस फ्लावर ले लिया, इसे मैं ऐड कर लूँगी और दोनों को मिक्स करके हम हमारा स्क्रब रेडी कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हमारा स्क्रब रेडी हो गया है। तो आइए अब हम इसे अपने फेस पे अप्लाई करते हैं।
सो friends, हमारा स्क्रब बन के रेडी हो गया है। अब हमारे फेस पे हम इसे अप्लाई करेंगे। सो फिंगर्स की हेल्प से मैं इसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ और फिर पाँच मिनट तक मैं अपने फेस पे इसकी अच्छे से स्क्रबिंग करूँगी। गाइस, स्क्रबिंग हमारे फेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आपको इसे वीक में एक बार ज़रूर करना चाहिए स्क्रबिंग को, because इससे जितनी भी आपके फेस की जो डेड स्किन है वो रिमूव हो जाएगी और आपकी जो स्किन है बिल्कुल अच्छे से रिपेयर और क्लियर हो जाएगी। सो, अच्छे से लाइट हैंड से आपको मसाज करनी है। आपको जहाँ पर भी ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स का प्रॉब्लम है उस एरिया में ज़्यादा फोकस करिए और वहाँ पर आप अच्छे से मसाज करिए ताकि स्क्रब के थ्रू आपके ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स अच्छे से रिमूव हो जाए। फ्रेंड्स, इसमें हमने राइस फ्लोर मिला है जो कि आपकी स्किन को अच्छे से एक्सफोलिएट करेगा, आपके स्किन को जेंटल और सॉफ्ट बनाएगा, आपके पिगमेंटेशन और ब्लैमिशेस को दूर करेगा, आपके फाइन लाइंस और रिंकल्स का प्रॉब्लम है तो उससे भी ये दूर करेगा। एंड इसमें राइस फ्लावर में ऑयल एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जिससे कि आपकी स्किन को एक क्लियर बनाता है और इसमें वाइटनिंग एजेंट तो होता ही है जिससे कि आपकी स्किन को ये लाइटर और ब्राइटर भी बनाएगा। सो फ्रेंड्स, अच्छे से आप इसे मसाज कर लीजिए। एंड फ्रेंड्स, इस facial को आप पंद्रह दिन में एक बार कर सकते हैं। all skin type facial है और बहुत अच्छा facial है, इसका रिजल्ट भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। इससे आपके सारे ब्लैक हेड्स और वाइट वाइट हेड्स का जो आपका प्रॉब्लम है वो इससे रिमूव हो जाएगा।
So friends, पाँच मिनट मसाज करने के बाद मैं अपने फेस को वॉश कर लूँगी। तो देख सकते हैं पाँच मिनट बाद मैंने अपने फेस को वाटर से वॉश कर लिया। सो गाइस, अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है मसाज। मसाज के लिए हमें यहाँ मसाजिंग क्रीम बनानी होगी। इसके लिए मैं यहाँ पर एक बोल में दो चम्मच aloevera जेल ऐड करूँगी। Then जो मेरा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है ग्लिसरीन। यहाँ मैं आधा चम्मच ग्लिसरीन का ऐड करूँगी। तो देख सकते हैं मैंने आधा चम्मच ग्लिसरीन ले लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी और मिक्स कर देंगे इसे। एंड जो मेरा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है ये विटामिन ई का फेशियल ऑयल कैप्सूल। ये आपको किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा या फिर आपको ऑनलाइन भी ये मिल जाएगा। तो एक vitamin E facial oil capsule इसमें हम ऐड करेंगे। ये पूरा एक विटामिन ई का कैप्सूल मैंने इसमें ऐड कर दिया है। एंड जो मेरा अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है ये हनी। यहाँ मैं पतंजलि का हनी ऐड कर रही हूँ, आप कोई भी हनी ऐड कर सकते हैं। हमें आधा चम्मच के करीब इसमें हनी ऐड करना होगा। तो देख सकते हैं आधा चम्मच मैंने शहद ले लिया है। अब इसे मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना होगा। सो गाइस, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये अब हमारी मसाज क्रीम रेडी हो गई है। सो आइए स्टार्ट करते हैं मसाज करना। सो friends, ये हमारी मसाजिंग क्रीम बन के रेडी हो गई है। अब मैं मसाज क्रीम को अपने हैंड्स पे ऐसे लेकर और दोनों हैंड्स से रब करते हुए अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। और अप्लाई करने के बाद 10 मिनट तक मैं अपने फेस की इससे अच्छे से मसाज करूँगी सर्कुलर मोशन में। सो friends, इस मसाजिंग क्रीम में हमने ग्लिसरीन को ऐड किया है। ग्लिसरीन सभी skin types के लिए बहुत अच्छा होता है। आपका कोई भी स्किन टाइप हो, ग्लिसरीन एक बहुत अच्छा होता है आपकी स्किन के लिए। आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, आपकी स्किन को हाइड्रेट बनाता है, आपको एक अच्छा सा फेस पे ग्लो देता है, आपकी स्किन को बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट रखता है। आपको अगर acne का प्रॉब्लम है तो उसे भी ये रिड्यूस करेगा। एंड friends, aloevera gel में सैलिसिलिक एसिड होता है, तो अगर आपका स्किन acne प्रोन स्किन है या, या फिर आपको ब्लेमिशेस या acne scars है तो आप भी ये facial कर सकते हैं। Because aloevera में सैलिसिलिक एसिड होने की वजह से आपके जितने भी acne और acne scars है उसे रिड्यूस करेगा और आपको बिल्कुल एक क्लियर और क्लीन स्किन देगा। अगर आपको सनबर्न का प्रॉब्लम है, स्किन इरिटेशन का प्रॉब्लम है तो उसे भी aloevera रिड्यूस करेगा, आपकी स्किन को बिल्कुल रिपेयर करेगा।
तो फ्रेंड अच्छे से आप सर्कुलर मोशन में मसाज करिए। आप देख सकते हैं जैसे मैं स्टेप्स कर रही हूँ वैसे आप फॉलो करते हुए पूरे फेस की अच्छे से मसाज करिए। Then friends में हमने विटामिन ई फेशियल ऑयल का यूज़ किया है। विटामिन ई हमारी स्किन को मॉइस्चराइज और नरिश करती है, हमारे फेस पे एक ग्लो देती है और हमारी स्किन को बिल्कुल एक हेल्दी बना के रखती है। अगर आपको हाइपर पिगमेंटेशन का प्रॉब्लम है, रिंकल्स का प्रॉब्लम है, फाइन लाइंस का प्रॉब्लम है, तो इन सभी प्रॉब्लम्स को ये दूर करती है। और विटामिन ई फेशियल ऑयल में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि आपके ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है। और अगर आपका स्किन ड्राई है, काफ़ी मतलब बहुत ड्राई आपका स्किन है, तो ये आपके लिए तो बहुत अच्छा चीज़ है। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरे फेस पे अच्छे से मसाज हो गई है। अब मैं इसे वॉश कर लूँगी। सो फ्रेंड्स मैंने अपने इसे वाटर से वॉश कर लिया है।
गाइस स्टार्ट करते हैं हमारा facial का last step, face pack. तो फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं एक चम्मच aloevera जेल ले रही हूँ। एंड जो मेरा सेकंड इंग्रेडिएंट है वो है हल्दी पाउडर। यहाँ मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है और मैं इससे भी इसमें मिक्स कर दूंगी और दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारा बहुत ही simple but effective face pack बनके रेडी हो गया। गाइस देख सकते हैं मैंने दोनों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमारा फेस पैक बनके रेडी हो गया है। अब हम इसे अपने फेस पे अप्लाई करेंगे।
सो friends हमारा फेस पैक बनके रेडी हो गया है। ये हमारे facial का लास्ट स्टेप है। सो friends मैं फिंगर्स की हेल्प से इसे अपवर्ड डायरेक्शन में अप्लाई कर रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं, ब्रश से भी आप इसे अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर फ्रेश aloevera का यूज़ किया है पूरे facial में। आप चाहें तो आप जो मार्केट वाला aloevera होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास फ्रेश aloevera नहीं है तो। बट अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो आ, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जो फ्रेश प्लांट की aloevera की जो लीफ होती है आप उसका यूज़ करें तो आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इसका। एंड फ्रेंड्स इस पैक में मैंने हल्दी का यूज़ किया है। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होता है, anti inflammatory and anti bacterial properties होती है। एंड हल्दी आपके फेस में एक नेचुरल सा ग्लो लाती है। अगर आपका स्किन डल है, आपके स्किन में शाइन नहीं है, आपके स्किन ग्लो नहीं करती है, तो आपके स्किन को हल्दी ग्लोई बनाएगी। अगर आपके पिगमेंटेशन है कहीं भी फेस पे तो ये उसे भी रिमूव करेगी। डिस्कलरेशन का अगर प्रॉब्लम है तो इसे भी ये रिमूव करेगी। तो सो फ्रेंड देख सकते हैं मैंने पूरे फेस पे इसे अच्छे से अप्लाई कर लिया है। अब मैं इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दूंगी। फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरा फेस पैक बिल्कुल ड्राई हो गया है।
अब मैं इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लूँगी। नॉर्मल वाटर से वॉश करने के बाद रिज़ल्ट आप लोग देख सकते हैं। स्किन काफ़ी मेरी ग्लोई, सॉफ्ट, स्मूथ और शाइन कर रही है। सो I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही है। Thanks for watching.